अलगातार प्रचार में जुटे हुए हैं मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ और राज भी उनकी तीन जिन सभाएं हैं अलग-अलग जोखों पर और अभी अनिल बलूनी के प्रचार के लिए पहुचे हुए हैं श्रीनगर सीधी तस्वीर लाइव आप देख रहे हैं श्रीन प्रचार से वोट की अपीर की जा रही है और सीएं जोगी भी मंच पर मौजूद हैं और ये दिखिए सीधी तस्वीर मुख्यमंत्री योग्या दितनाथ ती मंच पर जनसभा को संबोधित कर रहे हैं आप दिसनिए भारत माता की भारत माता की गंगे माता की गंगे मैया की बद्री नाद भगवान की सिकेदार नाद भगवान की माता धारी देवी की देव भूमे उत्रा खंड को नमन करते हैं आज 14 अप्रेल है भारत के समिधान के सिल्पी बाबा सहाब डॉक्टर भीम्रा अंबेटकर की पावन जयन्ती इस उसर पर उनकी स्मिर्थियों को नमन करते वे बिनम्बर सरधान जली आरपित करता हों और आप सभी उत्रा खंड के बेहन और भाईयों का हिरदै से अभिनंदन करता हों मंच पर पस्ते भारती जन्ता पार्टी के हमारे करमठ प्रति महंद्र भड़ जी प्रतिस्टी होंगे भारती जन्ता पार्टी के रास्टिय प्रवक्ता के रूप में शेत्र की सरकार और भारतिय जन्ता पार्टी के मुद्दों को प्रभावी धंसे देश और दुनिया के सामने रखने में मैत्वपूर भूमिका का निर्वहन किया है ऐसे लोकप्रिय नेता सी अनिल बनूली जी शेत्री सी सुभूत उन्याल जी इस सेत्र के लोकप्रिय विधायक और उत्राखन सासन के मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावज जी मान्य सांसत सितीरत सिंग रावज जी आज के से पर मान्य विधायक गांड सीराज कुमार जी बिनोत कंडारी जी सीमती रेनू बिष्ट जी भारती जनता पार्टी के अंख्या में उपस्तित बैनो और भाईयों आज कोक्सवा सीथ पर आप सबसे संबाद बनाने का उसर पर आपको हो रहा है बैनोर भाईयों यह संबाद मेरे लिए सच मुझ जब मैं देव भूमी उत्राखण में आता हूं तो उत्राखण की यात्रा और यहां का संबाद मेरे लिए आत्म साक्सात्कार जैसे होता है एक अध्यात्मिक अन्भूति का उसर होता है मैं इस बात को मानता हूं कि यहां के कणकरों इसे देव भूमी कहा जाता है यहां से निकली भी पवित्र नदियां जब यहां से अपनी पवित्र जल की धारा को उत्राखण से नीचे उत्तरब्रदेश पहुचाती है तो उत्तरब्रदेश भी संब्रिदी की एक नई उचाई तक पहुचता है गफलत होती है और लोग इस बात को मानते हैं कि उत्तरब्रदेश में अपराधियों के खिलाब जियोलो टॉलेंस की जो नीची है हमारी ऐसा नहीं की अंदर वे अलचिंती रिद्मत होई है मैं उन्हें इस बात के लिए पहले हूं इन माफिया और अपराधियों को मैं इस लाए नहीं कि और वेन और भाईयों आज फिर से आपको इसी बात के लिए अस्वासन देने के लिए आपके बीच में उपस्तित हुआ हो आजी सुबे प्रजी जीने भारजनता आप देखेंगे एक विक्सित भारत की संकल्पना को से वाला भारत को आगे बढ़ाने वाला युआ महिला किसान और गरीब जिसके आधार हैं इस संकल्पना को जो दोजार सेंटालिस तक जिस पर भारत दुनिया की एक सबसे बड़ी ताकत के रूप में ग्लोबल लीडर के रूप में अपने आपको स्थापित कर सके एक ऐसे भारत के निर्मान के लिए भारती जन्ता पार्टी ने अपना इलेक्शन का संकल्पत्र जारी किया है जिसे आप इलेक्शन गोशना पत्र कह सकते हैं मैंने फेश्टो भारती जन्ता पार्टी का जारी हुआ है और मैं कहूंगा कि भारती जन्ता पार्टी का एक एक कारे करता उस मैनिफेस्टों को थोड़ा पढ़े संकल पत्र को पढ़े और फिर जन्ता जनारदन की बीच में आप उसकी बात को रखेंगे तो भारती जन्ता पार्टी ने मोदी की गारंटी को आधार बनाया है बैन और भाहियों हमने बदलते वे भारत को देखा है हम सब इस बारे में गौरव के साथ कह सकते हैं एक बदा एक भारत मुझे 1998 से गोरकपुर से सांसत के रूप में गोरकपुर से पांच बार सांसत रहने का उसर प्रप्त हुआ और मैं एक सर देखता था कभी-कभी खिनता होती थी। जब सांसत के माध्यम से मैं देखता था कांग्रेश के दसवर्ष के उस कारेकाल को भी मैंने देखा था मन बड़ा खिन्ट होता था कहते था य Jefferson कहां देश को लिए जाना चाहते हैं नोग कोई नेशनल एजेंडा नहीं था उनके एजेंडे में न युवा था न महलाएं थी न गरीब था न किसान था उनका एजेंडा स्वार्थ पर आधारी था देश को फिर से बिगटन की और ले जाने वाला था लेकिन हमने पिसले दस वर्स के अंदर एक बदलते वे भारत को देखा है बैस्विक मन्च पर जिसका सम्मान है आज भारत के पासपोर्ट की कीमत बढ़ी है आज भारत दुनिया के अंदर कहीं भी जाता है भारत का 140 करोड़ की आबादी में से कोई भारत दुनिया के अंदर क को देखते हैं इस सिमाय सुरक्सित दगज़ें और उत्राखन का तो इस वह popular है और देस का पहला सीडियास और दितीस सीडियास्ट्स्को दिया है इसी जन्पदने लिया है विपिन रापजी की सुरक्सा कीलिए अपनी पुरी जवानी लगाने वाला उत्राखन देश की सीमाओं की बरती सबसे संबेदंसियल और सबसे हमेशा चिंतिप रहने वाला था भैनोर भाईयो आज हम इस बात के लिए अस्वस्त रहें कि हमारी सीमाई सुरक्सित है क्योंकि मोदीची का मित्रत्वा है देश के अंदर आंत्रिक सुरक्सा की स्थिति क्या थी कॉंग्रेस के समय में लगभाट देड़ सो जन्पद देश कैसे थे जो भीषड नकसल बाद की चपेट में थे आज बामुस्किल तीन चार जन्पदों में है और यह भी आप देखना तीसरा कारिकाल दीजिए नकसल बाद का समेचा के लिए समापती हो जाएगी कस्मीर में आतंगबाद की समस्या का समादान हो गया है धारा 370 समापती की आज से चार दिन पहले मैं स्वेम जम्मु कस्मीर में था भारती जनता पार्टी के समर्थन के लिए गया हो था क्या उच्छा था लोगों में लोग आच्छना और लोगतंत्र की मुख्यधारा के साथ जुड़ करके मोदी की गारंटी पर विस्वास कर रहे हैं जमुकस्मीर के अंदर परिवर्तन पहिनोर भाईयों पुरोत्तर के रा अब ही मैं देख रहा था देरादुन रिशी केस से ट्रेन की स्विधा स्रीनगर होते वे करन परियाद तक कोई सोचता था पहाड़ के लिए तो कनेक्टिविटी सबसे कठिन था कितना कठिन था हम लोग बद्रीनाथ की यात्रा के लिए जाते थे के दारनाथ जी के लिए पर बारा घंटे लगते थे आज तो हेलिकटर की सुविधा आदे घंटे के अंदर आपको बद्री नाथ पहुचा देगा पहुचा देगा पिर से अपने उस वैभो को प्राप्त कर चुका है जो 2013 के पहले था क्या कर दिया था कांग्रेस ने कहां पहुचा दिया था और प दो तीन किलो मिटर नीचे जाना पड़ता था हमें पानी के लिए और फिर बायटी में या किसी अन्य उसमें बानी भर करके लाना पड़ता था आज तो हर घर नलकी अप्रारंभग इस्तर पर है इनन के लिए लखड़ी पीनना पड़ता था क्योंकि कॉंग्रेस के लोग तो केरोसीन भी नहीं दे पाते थे आज हर घर को रुसोई गैस के सिलिंडर दे यह तर उत्रा खड़ बनने के बाद उत्रा खड़ने चार धाम या पर जो भी चीज आई भारती जनता पार्टी की सरकारों ने वह परिवर्तन करके रख दिया परिवर्तन के शुरूप में करके रखा आज आप देख सकते इंफ पलाइटी बन रही है नाइटी बन रही है यह पहले कल्पना थी लेकिन आज साकार हो रहा है कॉंग्रेस ने साट वर्स में एक एमस दिया और भारती जनता पार्टी ने सरदे अटल जी के समय 6 एमस बने और मोदी जी के समय 15 एमस बन रहे हैं वर्ड क्लास इनुष्टी की आप देख सकते हैं इंफ्रस्टक्चर का यह वर्ड क्लास इंफ्रस्टक्चर आज आप देख सकते हैं और गरीब कल्याण की तो बात ही क्या कॉंग्रेस के समय लोग भू सिलाग रुपे की आईस्मान भारत की सुविदा पचास करोड़ लोगों के जंदन एकाउंट भरस्ता चार को रोकने की प्रभावी उपाए डीबीटी पचास करोड़ लोगों के एकाउंट खुले गए बारा करोड़ अनदादा किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मा से चार करोड़ गरीबों को आवास और आज के संकल पत्र में कहा गया कि तीन करोड़ और देंगे भी आज ही के संकल पत्र में प्रधान मंत्री जी ने कहा है भीजली धाई करोड़ घरों तक पहुचा दी गई गरीब कल्याण की योजनाए ओंग्रेस करती नहीं थी मोदी पीची ने करके दिखा दिया और तो और अभी बलोनी जी कह रहे थे कॉंग्रेस कहती थी कि राम तो हुए ही नहीं और आज जब अयोध्या में पांसो वर्सों का अंटजार समाप्त करके प्रभु राम का भब्य मंद्र बन गया है अब कॉंग्रेस के लोग कहते हैं अब कॉंग्रेस के लोगों के स्वर बदल गए अब कहते हैं कि राम तो सब के हैं आप देखो ना कितने बहरूपिया हैं पहले कहते हैं राम हुए ही नहीं आज कहते हैं राम तो सबके हैं ऐसे ही होता है बैनोर भाईयों इन्हों ने आस्ता के साथ भी खिलवार किया युवाओं की आजीविका के साथ भी खिलवार किया देश की सुरक्सा के साथ भी इन्हों ने खिलवार किया और एक गरीब के ओपर सरकार का जो संग्रक्षन होना ह होना चाहिए था उसका भी नोने मजाग उडाने का काम किया था चेहरा देखकर कि युजनाओं का लाप देते थे कहते थे कि देश की संसादनों वर पहला अदिकार मुसल्मानों का है तो फिर 1947 में देश का भी भाजन क्यों करवाया था किसी ने प्रस्न क्यों नहीं पूछा कॉंग्रेसियों से भारत का नागरिक कहा जाएगा और मोदी जी ने तो हजार चौदा में आने के साथ ही कहा था हमारी योजनाएं किसी ब्यक्ति जाती मत्त और मजब किनी नहीं होगा योजनों का अधार होगा सब का साथ और सब का विकास आज का संकल्प पत्र भी नेशन फस्ट वनाम फेमली फस्ट के बीच में है बहुत स्वस्ट रूप रिखा तयार कर दे रहा है कॉंग्रेस के लोगों के लिए परिवार प्रथम है और मोदी जी के लिए राश्ट प्रथम है बैन और भायों एक तरफ स्वार्थ का परिवा है एक तरफ देश को अलगाबाद आतंगबाद अराजकता प्रस्टाचार के अगोस में ले जाने की कॉंग्रेस की गारंटी है और दूसरे तरफ भारत को विक्सित भारत और आत्मिनिर्वार भारत बनाने की मोदी की गारंटी है और इसलिए हम सब आपके पास आये हैं उत्तरब्रदेश में तो हम तैग कर चुके हैं 80 सीट हैं उत्तरब्रदेश में 80 लोग सब 80 और 80 की 80 सीट मोदी जी के हवाले उत्तरब्रदेश करने जा रहा है और मोदी जी ने रिस्टी के इसमें से उत्राखंड वास्यों का आवहान किया था और नोंने कहा था मुझे उत्राखंड में उत्राखंड के पंच कमल की माला चाहिए पंच कमल किये यह आपका स्वासन मोदी जी के लिए यहां के विकास के लिए यहां की संब्रिदी के लिए यहां पे चल लहे प्रोजेक्ट को आगे वढ़ाने के लिए और उन अभियानों को जिसके लिए इस देव भूमी की पैचान है पहले कोई किदारनाध धाम और बद्रीनाध धाम की चर्चा करता था क्या सरकार भी उस योजना का हिस्सा बने कॉंग्रेस ने काम जरूर कर दिया मंदिरों के पैसे को धर्मानतन के कारियों में जरूर लगा दिया मन्दिर का पैसा मदर्सा निर्मान में जरूर खर्च कर दिया लेकिन बहन और भायों उन अन मन्दिरों को हम भी सासन के संकरक्षंखि से कुछ उसके पिAlrightधार की कारियों ना बना सके या काम मोदीजी ने करके दिखाया है केदारनाध धाम हो या बद्रीनाध धाम में चल ला प्रोजेक्ट इसका उधारन है वे नौर भईयों आज आप अयोध्या आएंगे ना आज आपको लगेगा जो अयोध्या पांस सज प्रसे पहले गया और आज अयोध्या जाएगा उसको लगेगा साक्सात्रेटा युका अयोध्या उपस्तित हो गया है एक नईय य commission कि दर्शन ओर रहे हैं पति दिन डे楽 से दो लाक भुब का युद्ध्या में दर्शन कर रहे हैं पति दिन कर रहे हैं जो संक्री गलियां थी आज before pakai ini हो चुकी है कोई कोता आई नहीं छोड़ी गई है जितने लोग जितने इस्तरधानों आएंगे सब के लिए सुविदा है सब की सुरक्सा की विवस्ता भी है और हम लोग तो पहले इस बात को कहते हैं कि भी देखो छेडेंगे नहीं लेकिन अगर किसी बेटी और किसी ब्यापारी को छेडा तो छोडेंगे भी नहीं छोडेंगे भी नहीं क्योंकि बहुत बार तो में लगता है कुछ लोगों को लगता है अपराद करके जेल चले जाएंगे और हमने का जब जेल जाने के पहले जहन्म में पहुचा देंगे और इसलिए बहिनों भायों आज हम सब आपके पास आये हैं कहने के लिए कि उत्राखंड एक सही दिसा में चलना है और डबल इंजन की सरकार कई गुना स्पीट के साथ इसको आगे बढ़ा रही है और उसमें सोने में सुहागा से अनिल बनूली जी गड़वाल संस्थिय छेतर में आपके प्रत्यासी के रूप में आये है मेरी आप सबसे पील होगी कि पाँचों सीटों पर विजय के संकल्प के साथ गड़वाल के सीट पर भी तीहरी गड़वाल पर भी अलमोडा पर भी कल में हलद्वानी में भी था हलद्वानी और यानि नैनिताल सीट पर भी हरिद्वार सीट पर भी सबी इस पाँचों सीटें भारती जनता पार्टी जीते और उत्वाखन फिर से बोले ही के देव भूमी है और देव भूमी में देवताओं का असरिबाद तो देवी ये सक्तियों को और साथविक सक्तियों को जाएगा राक्सिसी प्रविड़तियों को नहीं जा सकता है कभी नहीं जाएगा यह हमारा संकल्प होना चाहिए मैं एक बार फिर से 19 अप्रेल को चुनाओं है और 19 अप्रेल के चुनाओं में आप सबसे फिल करूँगा कि ये कहना कि प्रत्यासिय हमारे गाओं में नहीं आया हमारे घर में नहीं आया बहुत कठिन होता है लोग सभाद चुनाओं के दोरान और उत्रा खणे जैसे छेतर में बद्री नाद धाम से लेकर कि और आपके नजीमाबाद तक आपके देहाद उन के पास तक इतनी लंबी और इतना विस्त्रित छेतर फ़ल लोग सभाद छेतर का होता है कई पिधान सभाये हैं लेकिन फिर भी अनिल बनौनी जी ने काफी कबर किया मेरी आप सबसे पी लोगी अब केवल आपके पाइप परचार के लिए चार दिन बचे हैं इन चार दिनों में आप मोदी जी का प्रतनिधी बन करके के अनिल बनोनी स्वेंब बन करके घर घर जाकर के एक व्यक्तिक को बोली एक भैया चुना कमल के निसान पर जाना है वोट पोल करना है कोई कैसा भी मोसम रहे जैसे आज मुझे कहा जा रहा था कि मोसम बहुत खराब होगा मैंने कहा यार देखो मेरी जनम भूमी है मेरे जाने पर मोसम खराब नहीं होगा और मैं आपसे यह कहूंगा उननीस अप्रेल को चाहे जैसे भी मोसम रहे उसकी प्रवाह के विगर पहले मद्दान के लिए हमें जाना ही जाना है हर एक बेक्ति से मद्दान कराना है मद्दान आपका लोकतांत्री का धिकार है लोगों को समझाने के आउस सकता है और बैनोर भायों अगर हम इस कारेकरम को लेकर के आगे बढ़ते हैं भारी बहुमत से विजई बनाते हैं तो मोदी जी भी कहेंगे कि देखे उत्रा खंड जो आस्वासन दिया था उस आस्वासन पर उत्रा खंड फिर से खरा उत्रा है और आपने विधान सभा चुनाओं में भी गत लोक सभा चुनाओं में भी अपना स्रीबात भारती जनता पार्टी को दिया था एक बार फिर से आप सब से इपील करेंगे कि 19 अप्रेल को चुन कि बैन और भाईयों का हिर्दे से विनंदन करता हो और आप सब से पील करूंगा आप सब मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की जैश्री राम जैश्री राम बहुत बहुत आभार आपका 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 बहुत बहुत धनिवाद करते हैं और जितिंद्र दिर्वान जी से अनुरोद करूंगी डॉक्टर धंग सिंग रावत जी के हातों एक सुन्दर सा स्मृति चिन यहाँ पे समोन जिसे कहा जाता है पहाड में जब भी कोई अथित हमारे बीच में आते हैं तो हम समूर उनको देते हैं तो धिर्वान जी से अनुरोद करूंगी कि वो एक स्मृति चिन यहाँ पे भेट सुरूप देंगे तो अभी अभी आपने मुक्यमंत्री योगी आदितनात को सुना श्री नगर में अनिल बलूनी के समर्थन में उन्होंने जुनसभाग को संबोधित किया और अब विक्टरी का साइन दिखाते हुए मज़ पर मौजूद सीधी तस्वीर आपको दिखा रहा है न्यूज जीन और इसके साथ ही दूसरी तरफ सीम धामी की भी तस्वीर आपको दिखाएंगे जो पिलीवीत में मौजूद है लेकिन फिलाल ये तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं श्री नगर की पौड़ी गढ़वाल से भारते जनता पार्टी के उम्मीद्वार अनिल बलूनी के के लिए सीम योगी प्रचार करने पहुंचे हुए हैं और उनकी तरफ से जन्सवा को अभी-भी संबोधित किया गया जो तस्वीर हमने आपको दिखाई तो देख सकते हैं मंच पर विक्टरी का साइन दिखाते हुए तमाम बीजेपी के बड़े नेता जिसमें मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ स्टार प्रचारक के तौर पर पहुंचे हुए हैं और अलग-अलग राज्यों में जाकर लगातार प्रचार कर रहे हैं सीम योगी जादितनाथ इसी कड़ी में ये प्रचार